अस्सलाम वालेकुम। Welcome back to my channel dramatic novels by Zunaira Khan. Episode start करने से पहले जल्दी से पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक कर लें और बेल आइकन के बटन को प्रेस कर लें।
रीडर्स, आज की एपिसोड romantic होने के साथ साथ फ़नी भी है, जो आपको यकीनन बहुत पसंद आएगी। कल के एपिसोड पर आप सबने बहुत अच्छा रिस्पॉन्स दिया, आप सबका बहुत शुक्रिया। और एपिसोड में जो जो आपको डायलॉग अच्छा लगता है comment में लास्ट में बताया करें। नेक्स्ट एपिसोड का टारगेट 350 लाइक्स और 60 comment है, और comment लॉन्ग किया करें और चैनल को सब्सक्राइब लास्ट में कर लें। न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन के बटन को लास्ट में प्रेस करें। तो चलें आज की एपिसोड रीड आउट करते हैं। नावल नेम Deewani यार दी, तहरीर Zunaira Khan, किस्त नंबर 13। काजिम सुबह के तीन बजे अपने कमरे में दाखिल हुआ। कमरे की लाइट रोशन थी। आहिस्ता से दरवाज़ा बंद करता हुआ सीधा हुआ तो इसकी नज़र सामने बेड पर लेटी Ameera पर पड़ी। वाइट सिल्क का स्लीवलेस फुल पाँव तक जाता गाउन पहने वो दाएं करवट के बल आंखें बंद किए लेटी हुई थी। कमरे का हाल बिल्कुल वैसा ही था जैसा वो छोड़ कर गया था। Kazim Khan सर्द सांस खारिज करता दो कदम आगे बढ़ा कि इसकी नज़र Ameera की सफ़ेद पिंडलियों पर ठहरी, जहाँ से गाउन सिरक कर थोड़ा ऊपर को हुआ था। इसकी सफ़ेद पिंडलियों और पाँव की सुर्ख तलियों को देख ज़ब्त से अपनी आंखें बंद करके खोली थी। वो जितना ही इस सब से बचना चाह रहा था, ये लड़की इतना ही इसका दिमाग ख़राब करने पर लगी हुई थी। अपनी दाढ़ी पर हाथ फेरता वो इसकी पिंडलियों से बामुश्किल नज़र हटाता ड्रेसिंग रूम की जानिब गया था। वहाँ से अपना एक और नाइट सूट लेता वो दोबारा से फ्रेश होने वाशरूम में बंद हुआ। वाशरूम का दरवाज़ा बंद होते ही Ameera ने अपनी एक आंख खोलकर वाशरूम के बंद दरवाजे को घूरा और दरवाज़ा बंद देख इसने अपनी दोनों आंखें खोली।
जब से Kazim Khan इस कमरे से गया था, पीछे से इसे एक मिनट सुकून की सांस नहीं आई थी। इसकी फ़िक्र में नींद भी इसकी आंखों से कोसों दूर थी। वो बेड पर करवट पे करवट बदलती, कितनी बार आंखें बंद करती, सोने की कोशिश कर चुकी थी, लेकिन इतना चाहने के बावजूद नींद इस पर मेहरबान नहीं हुई थी। यूं ही बेड पर करवट बदलते हुए ही इसे सुबह के तीन बज गए थे। अब इसे काजिम की टेंशन होने लगी थी। एक इसका दिल किया कि वो जाकर दादू को बताए कि काजिम अभी तक घर नहीं आया, लेकिन इनके आराम की फ़िक्र करती वो ऐसे ही बेड पर लेटी रही कि अचानक इसे दरवाजे का लॉक खुलने की आवाज़ सुनाई दी तो इसने करवट लेते जल्दी से अपनी आंखें बंद कर ली थी। अमीरा भी लेटी वाशरूम के बंद दरवाजे को ही घूर रही थी कि एकदम से दरवाज़ा खुलने पर इसने जल्दी से अपनी आंखें बंद की। Kazim Khan वाइट ट्राउज़र पहने शर्टलेस बालों को टावल से रगड़ता बाहर आया। इसने अब की बार भूल कर भी अमीरा के वजूद पर नज़र नहीं डाली थी। टावल स्टैंड पर रखते अपने नम बालों को दाएं हाथ की मदद से पीछे की जानिब करता वो ड्रेसिंग टेबल के सामने खड़ा हुआ।
अपने ज़ख्मों का जायज़ा लेने लगा। निचले होंठ के किनारे पर अच्छा खासा गहरा कट लगा हुआ था। दाएं गाल पर भी कट लगा हुआ था जो साइडों से नीला हो चुका था। अपने ज़ख्मों को एक नज़र देखता, अपनी काली बड़ी हुई दाढ़ी पर हाथ फेरता वो पलटा था। बेड पर वो अमीरा के नज़दीक तो हरगिज़ नहीं सो सकता था और इसको वो इस वक्त उठा नहीं सकता था। बेड को देखते इसने एक नज़र सामने पड़े टू स्टेयर सोफे को देखा।
जो इसके लिहाज से छोटा था और इसके और इसका जिस्म भी आज दर्द से चूर हो रखा था। लेकिन इस कातिल सरापे से तो बेहतर इसे वही ठीक लग रहा था। बेड की दूसरी साइड से तकिया उठाता इसने सोफे की एक साइड पर फेंका था और लाइट ऑफ करता वो बिल्कुल सीधा इस पर लेट गया था। पाँव सोफे से बाहर जा रहे थे। बेसुकूनी ही बेसुकूनी थी, लेकिन इसे अमीरा के पास सोने से बेहतर ये बेसुकूनी कबूल थी। लाइट बंद होते ही अमीरा ने अपनी आंखें खोली थी। पूरा कमरा अंधेरे में डूबा हुआ था। जालिम ने नाइट बल्ब भी नहीं जलाया था। अमीरा ने दूसरी जानिब करवट बदलती, हाथ बढ़ाती बेड की दूसरी जानिब काजिम को टिटोला था, लेकिन इसे वहाँ कुछ महसूस न हुआ। तो अपनी जगह से उठकर बैठी थी और साइड टेबल पर पड़ा अपना मोबाइल उठाकर इसकी लाइट जलाई थी। मोबाइल की लाइट से कमरे में हल्की सी रोशनी फैली थी। अमीरा ने बेड की दूसरी जानिब देखते सामने सोफे की जानिब देखा था, जहां इसका गॉडजिला सोफे पर लेटा हुआ था। अमीरा को काजिम के वहां लेटने पर तप चढ़ी। मिस्टर Kazim Khan, आप मुझसे जितना दूर भागेंगे मैं इतना ही आपके पास आऊँगी। देखती हूँ कब तक मुझसे बचते हैं। अमीरा अपनी जगह से उठती, अपना ब्लैंकेट अपने हाथों में पकड़ती काजिम के सर पर खड़ी हुई। हल्की सी रोशनी में इसके चेहरे को देखती वो मुस्कुराई और Kazim Khan की बाईं साइड पर बिल्कुल थोड़ी सी जगह पर वो अपना ब्लैंकेट लेती लेट गई। वो सोफे पर कम Kazim Khan के सीने पर ज़्यादा चढ़ी हुई थी। Kazim Khan जिसने अभी ही सोने के लिए आंखें बंद की थी, अपने सीने पर एकदम से भारी बोझ महसूस किए इसने अपनी आंखें खोली और अपने सीने की जानिब देखा, जहां अमीरा इसके सीने से लिपटी हुई थी।
तुम यहाँ क्या कर रही हो? काजिम ने हड़बड़ाते इसके कंधे को अपने हाथों में दबोचते इसे खुद से दूर करना चाहा, लेकिन अमीरा इसके सीने के गिर्द अपने बाजुओं का हिसार तंग करती, इसकी टांगों को अपनी टांगों में जकड़ती इससे चमगादड़ की तरह चिपक गई। आज हमारी शादी की पहली रात है और आप मुझसे इतनी दूर सो रहे थे, इसलिए मैं खुद ही आपके पास आ गई। अमीरा मुस्कुराती लब दांतों तले दबाकर बोली। Kazim Khan ने शादी से पहले इसे बहुत तंग किया था, अब इसकी बारी थी। वो गिन गिन कर इस गॉडजिला से बदले लेने वाली थी। मुझसे दूर हटो, और तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई मेरे नज़दीक आने की? काजिम ने एक बार इसके कंधों पर दबाव डालते इसे खुद से दूर करना चाहा। कहा था ना तुमसे मुझसे दूर रहो। वो दबी दबी आवाज़ में गर्राया। मुझे नहीं रहा जाता आपसे दूर, अमीरा मुस्कुराती बोली। जबकि अमीरा की नाजुकी अपनी बुरहाना सीने पर महसूस करती Kazim Khan का हलक खुश्क हुआ। इसके वजूद की भीनी भीनी खुशबू Kazim Khan के हवास सलब कर रही थी, जबकि अमीरा इस सब से बेखबर अपनी मस्ती में लगी हुई थी। अगर इसे ज़रा भी अंदाज़ा हो जाता कि इसके यूँ पास आने पर Kazim Khan के जज्बात बेलगाम हो रहे हैं तो मरकर भी इसके पास ना आती। अमीरा, मैं आखिरी बार कह रहा हूँ, शराफत से यहाँ से उठ जाओ, वरना अगली बार कहूँगा नहीं, उठाकर सीधा नीचे फर्श पर पटकूंगा। खामोश कमरे में Kazim Khan की वहशत पर यह आवाज़ गूंजी थी कि एक पल को इसके सीने से लगी अमीरा भी सहम गई थी, लेकिन खुद को मजबूत किए वो अपनी जगह से एक इंच भी नहीं हिली थी। अगर आज वो इससे डर जाती तो वो कभी इस जालिम इंसान के आगे अपने हक के लिए आवाज़ ना उठा पाती।
मैं आपके पास, मैं आपके पास से कहीं नहीं जाऊंगी, मुझे आपके पास ही सोना है। अमीरा अपना चेहरा इसके सीने में छुपाती बच्चों के अंदाज से बोली। अमीरा की गर्म सांसें इसके सीने को झुलसा रही थी। कमरे में मानी हेज खामोशी, बहकते जज्बात, बाहों में अपने महरम का नरमो गुदास वजूद इसके सीने में आग लगा रहा था। ये लड़की ना जाने क्यों इसके लिए एक इम्तिहान बनती जा रही थी। वो जितना खुद को इससे बचाना चाहता था, वो इतना इसके पास आकर इसे तबाह बर्बाद करना चाहती थी। काजिम की आंखों में सुर्खी उतरने लगी। जबड़े पींचते वह अमीरा समेत अपनी जगह से उठा था और अमीरा को ऐसे ही ब्लैंकेट समेत अपने सीने से लगाता सीधा बेड पर जाकर फेंका था। अब अगर मेरे नज़दीक आने की कोशिश की तो तुम्हारा गला दबा दूंगा। काजिम इसे सख्त नज़रों से वार्न करता दोबारा सोफे पर जाकर लेटा था। इस बार वो अमीरा की जानिब से करवट करके लेटा था। अब गला दबाएं या जान ले लें, लेकिन आपसे दूरी अब मुमकिन नहीं। अमीरा दोबारा काजिम के साथ सोफे पर लेटती, अपने हाथ आगे इसके सीने पर लपेटती इसकी कमर के साथ चिपक गई। एक बार फिर अमीरा की सांसों की तपिश अपनी गर्दन पर पाते वो ज़ब्त से अपनी आंखें बंद करके खोलता, गर्दन मोड़कर इसकी जानिब देखने लगा। क्या चाहती हो? तुम्हारी इन सांसों को लबों में कैद करता इन्हें तुम्हारे सीने में दफन कर दूं। वो इसकी रवानगी से चलती सांसों को महसूस किए संजीदगी से गोया हुआ। नहीं, मैं चाहती हूँ आप मुझे अपने सीने से लगाकर अपना सुकून बना लें। अमीरा काजिम के गाल पर मौजूद दाढ़ी पर अपनी नाक से हिलाते बोली, क्यों मुझे बर्बाद करना चाहती हो?
करवट इसकी जानिब लेता, वो इसके चेहरे की जानिब देखता गोया हुआ। बर्बाद नहीं, मैं आपको आबाद करना चाहती हूँ। आपको इस कदर प्यार देना चाहती हूँ कि आप अपनी बचपन की सारी महरूमियाँ भूल जाएं। दुनिया की हर औरत को बुलाएं, बस मेरी मोहब्बत और मेरी वफादारी याद रखें। अगर तुम भी बेवफा निकली तो? नाक इसकी नाक से सहलाते, आंखें बंद करते वो इसे महसूस करने लगा। अपनी आखिरी सांस तक वफा निभाऊंगी। अपना दायां हाथ इसके बाएं गाल पर रखती आहिस्ता आहिस्ता से इसकी दाढ़ी को सहलाने लगी कि काजिम ने अपनी बंद आंखें खोलकर इसकी जानिब देखा, जो अपनी सब्ज़ आंखों से इसकी जानिब ही देख रही थी। दोनों की आंखें मिली थी, एक दूसरे की सांसों को इनहेल करते न जाने कितने ही लम्हे ऐसे गुजर गए थे। कि दूर से आती फजर की अजान की आवाज़ काजिम के कानों से टकराती इसे होश की दुनिया में लाई कि इसने झटके से अमीरा को खुद से दूर झटका, जिससे वो सीधा फर्श पर गिरी थी। Kazim Khan ब्लैंकेट में लिपटे फर्श पर पड़े इसके वजूद पर नज़र डालता सोफे से नीचे उतर कर खड़ा हुआ था। अपनी हद में रहना सीखो, वरना ऐसे ही मुंह के बल नीचे गिरती रहोगी। Kazim Khan नागवारियत से कहता वहाँ से ड्रेसिंग रूम में बंद हुआ था। अमीरा ने नीचे फर्श पर बैठते इसे सख्त नज़रों से घूरा था। अब तो सब हदें क्रॉस होंगी। आपको अपनी मोहब्बत से ज़ेर ना किया तो मेरा नाम भी अमीरा Kazim Khan नहीं। अमीरा गुस्से से अपनी आंखों के सामने फैले बालों को फूंक मारकर पीछे हटाती अपनी जगह से उठी थी। Kazim Khan कुछ देर बाद ट्रैक सूट पहने बालों को अच्छे से सेट किए वो बेड पर बैठी अमीरा की जानिब बिना देखते कमरे से निकलता चला गया।
जबकि रात भर ना सोने की वजह से Ameera को अब सख्त नींद आने लगी थी, इसलिए वो जल्दी से ड्रेसिंग रूम में गई थी। जल्दी से नाइट ड्रेस चेंज करती, वो वुज़ू बनाती, इसने नमाज अदा की थी और फिर इन्हीं कपड़ों में वो बेड की एक जानिब खुद पर अच्छी तरह ब्लैंकेट ओढ़ती सो गई थी। शुजाअत साहब मुतस्सिम के कमरे में दाखिल हुए तो कमरा अंधेरे में डूबा हुआ था। फूलों की खुशबू के साथ सिगरेट की बेतहाशा स्मेल इन्हें आ रही थी। मुतस्सिम खान कल का भूखा प्यासा अपने कमरे में बंद था। ईरन पे ईरम बेगम की ईरम बेगम कई दफ़ा इससे बात करने आ चुकी थी, लेकिन मुतस्सिम ने किसी से भी बात करने से साफ इनकार कर दिया था। शुजाअत साहब ने आगे बढ़ते स्विच बोर्ड तलाशा था और कमरे की लाइट जलाई थी। पूरा कमरा एकदम से रोशन हुआ था। कमरे में सिगरेट का धुआं इस कदर फैला हुआ था कि इन्हें कुछ देर तो सब धुंधला नज़र आता रहा, फिर आहिस्ता आहिस्ता सब ठीक होने लगा था। शुजाअत साहब ने एक नज़र इसके कमरे को देखा था, जहां पूरा कमरा बिखरा पड़ा था। ड्रेसिंग टेबल पर रखी तमाम चीज़ें नीचे फर्श पर चकनाचूर हुई पड़ी थी। परफ्यूम की बोतल टूटी पड़ी थी और इनकी खुशबू पूरे कमरे में फैली हुई थी। बेड सारा बिखरा पड़ा था, तकिए फटे हुए थे, इनमें से निकला हुआ रूह जगह जगह पड़ा हुआ था। इन सब चीज़ों से होती इनकी नज़र बेड के कोने पर बेड बेड से टेक लगाए नीचे फर्श पर बैठे मुतस्सिम खान पर गई थी, जो सिगरेट लबों से दबाए फर्श पर किसी गैर मरई नुक्ते को घूर रहा था। इसके आगे न जाने कितनी सिगरेट की ख़त्म हुई डब्बियाँ पड़ी थी और ख़त्म हुई सिगरेट की तो गिनती करना मुश्किल थी। शुजाअत चलते इसके करीब आए थे और ऊपर इसके पास बेड पर बैठे थे।
ये क्या हालत बनाई हुई है अपनी? शुजात साहब इसकी हालत को देखते गोया हुए। कल वाले कपड़ों में मलबूस शर्ट के आगे के तीन बटन खोले। सिगरेट पी पी कर होंठ काले और जामनी किए हुए थे। ब्राउन बाल माथे पर बिखरे हुए थे। आंखें हद दर्जा सुर्खी लिए हुई थी। तो आपके मुताबिक कैसी हालत होनी चाहिए थी मेरी? वो सिगरेट का गहरा कश लेता नागवारियत से बोला, कब तक मजनू बनने का शौक़ है? जब तक लैला नहीं मिल जाती। जवाब दो टोक आया था, जिस पर शुजात साहब अपने जबड़े पींचते रह गए थे। आज चौधरी इस्माइल के साथ मीटिंग है। पार्टी के सभी मेंबरान आएंगे, तुम्हें भी लाजिम शामिल होना है। ये चौधरी अब क्या चाहता है? ख़त्म हुई सिगरेट को नीचे फर्श पर फेंकता, धुआं हवा में फूंकता वो अपनी जगह से खड़ा हुआ था। चौधरी बहुत भड़का हुआ है। तुमने इसके दो बार क्लब बंद करवा दिए हैं, जिससे वो बहुत गुस्से में है। पार्टी के लोगों को भड़का रहा है। वो तुम्हारी जगह अपने बेटे को लाना चाहता है। शुजात रवानगी से बोले, आप टेंशन क्यों ले रहे हैं? कुत्तों को तो काम ही भौंकना होता है। मुतसिम अपनी शर्ट उतारता वार्डरोब की जानिब बढ़ा। इस बार वह सिर्फ भौंक ही नहीं रहा, काटने की तैयारी भी कर रहा है। पार्टी के बहुत से मेंबर अब इसके साथ हैं। इसने सबको लालच देकर अपने साथ कर लिया है। अगर इसका बेटा इस बार तुम्हारे मुकाबले में खड़ा हुआ तो पार्टी के मेंबर इसे ही वोट देंगे। वो जितनी भी काटने की तैयारी क्यों ना कर ले, मुझे छू भी नहीं पाएंगे। चौधरी इस्माइल और इसका बेटा कभी भी मेरा मुकाबला नहीं कर सकते।
अभी वो अपने दो बार क्लब को रो रहा है। मेरी नज़र में तो इसके बहुत से काले धंधे हैं। एक एक करके सबको तबाह ना किया तो मेरा नाम भी मुतसिम खान नहीं। मुतसिम ने वार्डरोब से अपना ड्रेस निकालकर बेड पर रखा। तुम क्यों चौधरी से उलझ रहे हो? बोलो मत, वो तुमसे भी पहले का सियासत में है और इसकी वजह से ही पार्टी के मेंबर तुम्हारे साथ हैं। आज वो अपने बेटे को खड़ा करता है तो सब पार्टी मेंबर इसके साथ ही होंगे। वो बहुत ख़तरनाक आदमी है। पार्टी का सरबराह मैं इसकी सपोर्ट से नहीं, अपनी काबिलियत की वजह से बना हूँ। और मेरी ही पार्टी में मेरे ही मेंबर मुल्क को तबाह करने के लिए साजिशें करते फिरें और मैं खामोशी से उनका तमाशा देखता रहूँ, बस इसलिए कि कहीं वो मुझे जान से न मरवा दे। मैं अभी इतना बेगैरत नहीं हुआ कि अपने मुल्क की नौजवान नस्ल को तबाह बर्बाद होता देखूँ। चौधरी जैसे लोगों को जब तक मैं सबक नहीं सिखा देता, मैं चैन से नहीं बैठूंगा। आज चौधरी के साथ ये आखिरी मीटिंग होगी, काजिम पारी हुक्मिया लहजे में कहता वॉशरूम में बंद हुआ था। पीछे शुजाअत साहब नफ़ी में सर हिलाते इसके कमरे से निकलते चले गए थे। मुतसिम को सियासत की जानिब लाने वाले यही थे। पहले चौधरी के साथ पहले चौधरी के साथ इनके ताल्लुकात बहुत अच्छे थे। इन्हीं ताल्लुकात की बिना पर चौधरी ने अपनी बेटी के बजाय मुतसिम को पार्टी का सरबराह बनाया था। लेकिन आहिस्ता आहिस्ता इन्हें अपने फ़ैसले पर पछतावा होने लगा था। मुतसिम खान इनकी हस्ती मिटाने में लगा हुआ था। शुजाअत साहब चौधरी की कमीना तबीयत से अच्छी तरह वाकिफ़ थे, इसलिए वो मुतसिम को हमेशा इसके हवाले से वार्न करते रहते थे। लेकिन मुतसिम खान एक कान से सुनता दूसरे से निकाल देता था।
इसकी शादी के लिए, इसकी शादी के लिए भी वो इसी शर्त पर माने थी कि वो चौधरी के ख़िलाफ़ कोई एक्शन नहीं लेगा। लेकिन वो मुतसिम खान था, अपनी करने वाला, जो इसके दिल को ठीक लगता था वही करता था। काजिम और अमीरा का वलीमा मुतसिम और हिना की वजह की वजह से कुछ दिन डिले कर दिया गया था। सब मेहमान वापस जा चुके थे। फजर की नमाज़ अदा करके अमीरा कुछ देर नींद लेने के बाद तकरीबन सात बजे उठ गई थी। काजिम अभी तक अपने जिम रूम से वापस नहीं आया था। अमीरा ने जल्दी से उठकर इंटरकॉम इंटरकॉम पर कॉल करके रानी को बुलाकर पहले सारा कमरा साफ़ करवाया था। फिर खुद फ्रेश होकर इसने कपड़े चेंज किए। पिंक लॉन्ग शर्ट पहने, जिसके गले और बाजू पर गोल्डन मोतियों का काम हुआ था। नीचे हम रंग कैपरी पहने, पाँव में पिंक ही खुस्सा पहने, बालों को दरमियान से मांग निकाल कर अपनी कमर पर खुला छोड़े। गोल्डन टिश्यू का दुपट्टा अपने शानों पर फैलाए। वो बहुत खूबसूरत लग रही थी। लबों पर डार्क पिंक लिपस्टिक लगाकर इसने अपने कट को छुपाया था। आंखों में काजल और पलकों पर मस्कारा लगाती, अपनी सब्ज आंखों को मज़ीद दिलकश बनाती, कानों में पिंक छोटे छोटे टॉप्स पहनती, थोड़ी दूर होकर अपनी फुल लुक देख वो मुस्कुराई। आईने के सामने खड़ी वो खुद को देख खुद को देख रही थी कि काजिम दरवाज़ा खोलकर अंदर आया। अमीरा ने अचानक से इसकी जानिब देखा जो पूरा पसीने से शराबोर हुआ। दरवाजे के पास खड़ा था। दोनों की आंखें कुछ सेकंड के लिए मिली थी। इन कुछ सेकंडों में काजिम ने इसका सर सर ता पैर जायज़ा लिया था। बाकी सब तो इसे ठीक लगा था, लेकिन इसके लबों पर लगी पिंक लिपस्टिक इसे नागवार गुजरी थी।
आप आ गए? अमीरा मुस्कुराकर इसकी जानिब बढ़ी तो काजिम इसके चेहरे से नज़रें हटाता, बिना इसकी बात का जवाब देता, अपने नम बालों में हाथ चलाता, इसके पास से गुजरता, वॉशरूम में दाखिल होते इसका दरवाज़ा ज़ोर से बंद किया। गॉडसिला, अमीरा ने वॉशरूम के बंद दरवाजे को देख मुंह बनाते कहा। और फिर कुछ सोचती वो जल्दी से ड्रेसिंग रूम की जानिब गई और काजिम का सूट निकाल कर बाहर लाई। ब्राउन सूट हाथ में पकड़ती वो बाहर लाई और इसे अच्छे से बेड पर रखा। फिर वापस अंदर गई, इसका वॉलेट, घड़ी और रुमाल लेकर बाहर आई और इसे अच्छे से सूट के पास सेट करके रखा। इसने अच्छे से सब चीज़ों को देखा, लेकिन इसे अभी भी इनमें किसी चीज़ की कमी लग रही थी। इसने एक एक करके तमाम चीज़ें गिनी। शूज़ भी वो लेकर आ चुकी थी, लेकिन फिर भी इसे कुछ अधूरा लग रहा था। अपना बहुत दिमाग लगाने के बाद इसे टाई याद आई और वो लेने वो ड्रेसिंग रूम की जानिब गई, लेकिन काजिम की पूरी वार्डरोब में टाई का नामो निशान नहीं था। अमीरा को हैरानगी हुई। वो वापस बाहर आई कि तभी Kazim Khan शर्टलेस वॉशरूम से बाहर निकला और अमीरा और अमीरा से टकराया। अमीरा जो अपने ध्यान से चली आ रही थी, अचानक काजिम के टकराने पर अपना तवाज़ुन बरकरार नहीं रख सकी। इससे पहले वो फर्श पर गिरती, Kazim Khan ने आगे बढ़ते इसकी कमर में हाथ डालते इसे गिरने से बचाया। अमीरा, जिसने गिरने के डर से अपनी आंखें ज़ोर से बंद की हुई थी, अपनी कमर पर सख्त गिरफ्त महसूस करती इसने जल्दी से अपनी आंखें खोली थी और अपने सामने अपने ऊपर झुके Kazim Khan को देखा, जबकि Kazim Khan की नज़रें इसके थोड़े खुले होंठों पर जमी थी। अमीरा की नज़रें जैसे ही इसके चेहरे पर पड़ी, इसके होंठ के किनारे पर बने ज़ख्म और गाल पर लगे कट को देख इसे परेशानी हुई। रात अंधेरा होने की वजह से वो इसके ज़ख्म को तो देख ही नहीं पाई थी, और अब जब वो इसके इतने पास आया था तो इन ज़ख्मों को देख इसके सीने में धड़कते दिल की धड़कनें एक सेकंड को थमी।
तो कल रात वो खुद को सज़ा दे कर आया था। ये सोच ही अमीरा खान के लिए कितनी अज़ियतनाक थी। इसने गैर इरादी तौर पर हाथ बढ़ाकर काजिम के निचले होंठ के किनारे पर लगे कट पर अपने हाथ का अंगूठा फेरा। इसका दर्द महसूस करते अमीरा की सब्ज़ आँखें नम होने लगी। काजिम जो इसके लबों की हरकत देखने में मगन था, अमीरा का हाथ अपने लबों पर महसूस करता होश में आया और अमीरा को अपने पैरों पर खड़ा करता इससे दूर हुआ। काजिम, ये आपको चोट कहाँ से लगी है? अमीरा एक बार फिर इसकी जानिब बढ़ी तो काजिम इससे दो कदम पीछे हुआ। अपने काम से काम रखो, भारी आवाज़ में कहता वो ड्रेसिंग रूम में बंद हुआ था। इसने अमीरा के निकाले हुए कपड़ों को देखकर भी अनदेखा कर दिया था, जबकि अमीरा सब भुलाए अब सिर्फ और सिर्फ इसकी चोट के बारे में सोच रही थी। कैसे वो खुद को सज़ा दे सकता था? अगर इसे इससे कोई प्रॉब्लम थी तो इसे सज़ा देता, खुद को क्यों अज़ियत दे रहा था? वो परेशानी से टहलती ड्रेसिंग रूम के बंद दरवाजे को बार बार देख रही थी और कुछ सोचती वो ड्रेसिंग टेबल की जानिब बढ़ी और इनके दराज टिटोलने लगी, लेकिन इसे इसकी मतलूबा चीज़ नहीं मिली थी। वहाँ से होती वो बेड के साइड ड्रा की जानिब आई थी कि आखिरकार इसे दाईं जानिब के साइड टेबल के ड्रा से फर्स्ट एड किट मिल ही गई थी। इसने किट पकड़ती ड्रेसिंग टेबल पर रखी थी कि इतने में Kazim Khan black two piece पहने बाहर निकला और अमीरा को मुकम्मल तौर पर इग्नोर करता ड्रेसिंग टेबल के सामने खड़ा हुआ अपने बाल सेट करने लगा। अमीरा को अमीरा को इसके इस एटीट्यूड से तप चढ़ी थी। इसने आगे बढ़ते काजिम के हाथ से ब्रश छीना था और इसे कॉलर से पकड़ते अपनी जानिब खींचा था कि वो जो अपना जिस्म ढीला छोड़े खड़ा था, लहरा कर अमीरा के करीब हुआ था।
अमीरा बिना इसके चेहरे के तासुरात देखे अपने पाँव ऊपर की जानिब उठाती, इसके मुकाबिल होने की कोशिश करती, खुद इसके बालों में ब्रश करने लगी, जबकि काजिम तो इसकी खुशबू बिखेरते सरापे की आगोश में खड़ा इसकी जुर्रत को देखता, इसको सख्त नज़रों से घूर रहा था। ऐसे मत घूरे मुझे, बीवी हूँ आपकी, आप पर हक रखती हूँ। इसके बालों को अपने तरीके से सेट करती वो नीचे हुई, इसकी आंखों में अपनी आंखें डालती बिना किसी खौफ के बोली, मैंने अभी मैंने अभी तुम्हें बीवी होने का हक नहीं दिया। काजिम ने जबड़े पींचे माथे पर बल डाले, इसकी पतली कमर को अपने बाजू में दबोचे अपने नज़दीक करते गोया हुआ। आप हक दें या न दें, बीवी तो हूँ मैं आपकी। अमीरा इसके गुस्से की परवाह किए बिना, आप हक दें या ना दें, बीवी तो हूँ मैं आपकी। अमीरा इसके गुस्से की परवाह किए बिना इसके गाल के कट को उंगलियों से छूती इसका जायज़ा लेने लगी कि काजिम ने गुस्से से इसका हाथ झटका। अमीरा ने फिर हाथ इसके गाल पर रखा तो काजिम ने फिर इसका हाथ झटका। मेरा मेरा गुस्सा खुद पर क्यों उतारा? अमीरा ने पूछते फर्स्ट एड बॉक्स से थोड़ा सा कॉटन लेती, इस पर एंटीसेप्टिक लगाती, इसके गाल पर लगे कट पर लगाने लगी कि Kazim Khan ने बीच में ही इसका हाथ पकड़ लिया। मैं किसी का जवाबदा नहीं, और मैं क्या करता हूँ, किस लिए करता हूँ, किसका गुस्सा किस पर उतारता हूँ, इस सबसे तुम्हारा कोई लेना देना नहीं है, समझी तुम? Kazim Khan गुस्से से ज़ोर से खुद से दूर झटका था। मेरा लेना देना है, जब जब आप मेरी वजह से खुद को नुकसान पहुंचाएंगे, इससे मेरा लेना देना होगा, समझे आप? अमीरा इतनी ही तेज़ी से इसकी जानिब बढ़ती, इसकी कॉलर को अपने दोनों हाथ की मुट्ठियों में दबोचती, पाँव पंजों के बल ऊपर उठाती, चेहरा इसके रूबरू करती, ऊंची आवाज़ में चिल्लाई थी।
इसका दुपट्टा इसके कंधों से लड़क कर नीचे फर्श पर गिरा था। दोनों एक दूसरे के इस कदर नज़दीक थी कि अमीरा के गुस्से से फूली गर्म साँसें काजिम के चेहरे को छू रही थी। मेरी वजह से आइंदा आपने खुद को कोई भी नुकसान पहुंचाने की कोशिश भी की तो Kazim Khan मैं खुद को जान से मार लूँगी। वो माथा इसके माथे से टिकाती, कांपती टांगों से इसके कॉलर पर गिरफ्त मजबूत करती, खुद को गिरने से बचाती, लड़खड़ाती आवाज़ में बोली कि Kazim Khan इसके इस कदर नज़दीकी पर बहका था और अमीरा की कमर में बाजों का घेरा बनाती, इसे टांगों से थोड़ा ऊपर उठाती, एक हाथ इसकी गर्दन में डालती, वो इसकी लिपस्टिक से रंगे होंठों पर झुका शिद्दत से इन्हें चूमने लगा। अमीरा ने भी इसके गिरेबान को छोड़कर इसकी गर्दन में अपने दोनों बाजू हायल किए और काजिम के जुनून में इसका साथ देने लगी। काजिम की गिरफ्त इसके लबों पर बढ़ती जा रही थी, जिसे अमीरा आंखें बंद किए बर्दाश्त कर रही थी। लबों की जुसारतें इसके नाजुक होंठों पर बढ़ती जा रही थी कि कल वाले कट का ज़ख्म फिर से ताज़ा हुआ था और खून दोनों के मुंह में घुलता जा रहा था। लेकिन Kazim Khan को कहाँ भी इसकी परवाह थी। वो तो न जाने इसके लबों पर जुनून की कौन सी तहरीर रकम करना चाहता था कि इसे सांस भी नहीं लेने दे रहा था। जबकि अमीरा अब सांस लेने के लिए मचलने लगी थी कि अमीरा ने थक हार कर अपने हाथ काजिम के बालों में उलझाए, इन्हें ज़ोर से पीछे खींचकर खुद से दूर करने की अपनी तरफ से एक छोटी सी कोशिश की थी। अमीरा के लंबे बाल इन दोनों पर आबशार की तरह फैले हुए थे। काजिम के बाल खींचने पर भी जब वो पीछे ना हुआ तो अमीरा ने अपने बलाई लब को काजिम की सख्त गिरफ्त में महसूस करती Kazim Khan के निचले लब के किनारे पर ज़ोर से दांत गाड़े कि इन पर लगे कट से खून बहने लगा। अपने होंठ पर होती शदीद तकलीफ़ पर Kazim Khan अमीरा के लबों से पीछे हटा, इसके चेहरे की जानिब देखने लगा, जो निढाल होती इसकी गर्दन में चेहरा छुपाए गहरे गहरे सांस भरती अपनी सांसों को नॉर्मल कर रही थी। काजिम ने इसकी बिगड़ी हालत को देख इसे अपने सीने में भींचती इसकी पीठ को हल्के हल्के सहलाया था।
अगर खुद को कभी कोई भी नुकसान पहुंचाने की कोशिश की तो तुमसे पहले मैं तुम्हें मार दूंगा। अमीरा के कान में सरगोशी करता, इसके कान की नोक को लबों में ज़ोर से दबाता, इसे नीचे उतारता, इससे पीछे हुआ था। अमीरा ने चेहरे पर बिखरे बालों से अपने सामने खड़े Kazim Khan की जानिब देखा था, जो अपने होंठ से खून साफ कर रहा था, जबकि अमीरा के लब से निकलता खून वो अपने लबों से ही चुन गया था। मुझसे जितना दूर होगी इतनी ज़्यादा सांसें ले पाओगी। काजिम इसके होंठों से मिटी लिपस्टिक देख गोया हुआ। और आइंदा के बाद तुम्हारे होंठों पर कोई मसनूई रंग ना देखूं मैं, वरना होंठ ही काट दूंगा। बारी स्पाट आवाज़ में कहता, अपने बालों को दोबारा से सेट करता वो वापस ड्रेसिंग रूम की जानिब गया था और वहाँ से घड़ी और अपने शूज़ पहनता, अपना ज़रूरी सामान लेता वो बाहर आया था, जहाँ अमीरा अपना फर्श पर पड़ा दुपट्टा उठाकर अपने कंधों पर फैला रही थी, क्योंकि आज वलीमा नहीं था तो काजिम ऑफिस जा रहा था। पहले ही शादी की बाकी रस्मों की वजह से इसका काफ़ी सारा काम पेंडिंग पर था। अमीरा मुंह फुलाए इस गॉडजिला को देखती, आईने के सामने खड़ी होती, अपने बाल ठीक करती, अपने लबों के इर्द गिर्द फैली लिपस्टिक को टिश्यू पेपर से साफ करने लगी कि Kazim Khan एक बार फिर इसके बिल्कुल करीब खड़ा होता, अपने जिस्म पर परफ्यूम छिड़कने लगा। अमीरा ने आईने में दोनों को देखा, इनकी जोड़ी कितनी परफेक्ट थी। दिल में अपनी जोड़ी पर सदके जाती वो कितनी ही बार दोनों की नज़र उतार चुकी थी। काजिम परफ्यूम लगाता इसकी जानिब देखे बिना कमरे से बाहर चला गया कि इसके पीछे अमीरा फ़ौरन भागी। दोनों एक साथ डाइनिंग टेबल पर आए थे। अस्सलाम वालेकुम, काजिम ने बाआवाज़ बुलंद सलाम किया था कि डाइनिंग टेबल पर बैठे परवीन बेगम और सिकंदर साहब दोनों एक साथ इनकी जानिब मुतवज्जा हुए थे।
अमीरा ने भी ऊंची आवाज़ में सलाम किया और सिकंदर साहब के सामने अपना सर रखा। वालेकुम सलाम, कैसा है मेरा बच्चा? सिकंदर साहब इसके सर पर प्यार करते मोहब्बत से गोया हुए। मैं ठीक हूँ दादू, अमीरा कहती मुस्कुराती परवीन बेगम की जानिब गई थी और इनके साथ वाली चेयर पर बैठती इनके सीने से लगी थी, जबकि सामने वाली चेयर पर बैठे काजिम के माथे पर बल पड़े थे। मेरी बच्ची कैसी है? परवीन बेगम ने इसे सीने से भींचते इसके सर पर प्यार करते लाड से पूछा। इसको क्या होगा, सही सलामत तो आपके सामने है, और प्लीज़ मेरी ब्यूटी क्वीन से अलग होकर बैठो। काजिम को कहाँ बर्दाश्त था इसकी ब्यूटी क्वीन पर अब कोई और हक जताए। जबकि दूसरी जानिब सिकंदर साहब इसकी बात सुनकर मुस्कुराए थे। वो इसकी जेलसी समझ गई थी। हमेशा वही इन्हें इनके सामने इनकी बेगम को गले लगाए जलाते आया था। अब इसे जेलिस होता देख इन्हें बहुत सुकून मिल रहा था। क्यों अलग होकर बैठूं, ये मेरी भी दादो हैं, समझे आप? अमीरा परवीन बेगम के सीने से और ज़ोर से चिपकी थी, जिसे देख काजिम के जबड़े तने थे। ये लड़की से गुस्सा दिलाने का एक भी मौका हाथ से नहीं जाने देती थी। काजिम बेटा, बुरी बात है, मैं तुम दोनों की दादो हूँ। परवीन बेगम काजिम के गुस्से से सुर्ख हो रहे चेहरे को देख इसे समझाती हुई बोली, इस घर में आप सिर्फ मेरी हैं और मेरे अलावा आपके गले भी कोई नहीं लग सकता। काजिम ने सख्त नज़रों से अमीरा की जानिब देखते कहा था, जो अब तक परवीन बेगम के गले लगी हुई थी। देखा दादो, ये ऐसे ही मुझ पर गुस्सा करते हैं, अमीरा भारी आवाज़ में कहती रोने वाली शक्ल बनाकर बोली कि परवीन बेगम ने काजिम को घूरा, जो अमीरा को अभी तक घूर रहा था। काजिम क्यों बच्ची को तंग कर रहे हो? अब अगर तुमने इससे गुस्से से बात की तो मुझसे बेशक बात ना करना। परवीन बेगम के कहने पर अब की बार काजिम ने हैरानगी से परवीन बेगम को देखा, जबकि अमीरा मुस्कुराई थी। आप इसकी वजह से अब मुझे धमकियां देंगी?
तो फिर अपनी हरकतें सीधी कर लो। मैं तुम दोनों की दादी हूँ, तुम दोनों का मुझ पर बराबर का हक है। अब अगर मैंने तुम दोनों को इस बात पर लड़ते देखा तो मैं तुम दोनों से नाराज़ हो जाऊंगी। परवीन बेगम का लहजा अब संजीदा था। चलो अब खामोशी से नाश्ता करो। परवीन बेगम के कहने पर अमीरा होंठों में हंसी दबाती काजिम को एक नज़र देखकर जूस पीने लगी। और ये तुम्हारे चेहरे को क्या हुआ है? परवीन बेगम की अचानक नज़र इसके चेहरे के ज़ख्मों पर गई। सिकंदर साहब ने भी परवीन बेगम की इतनी हैरानगी से पूछने पर काजिम की जानिब गौर से देखा। कुछ नहीं हुआ, काजिम कहता संजीदगी से अपने नाश्ते की जानिब मुतवज्जा हुआ। ऐसे कैसे कुछ नहीं हुआ? क्या किसी से लड़ाई की है? सिकंदर साहब भारी आवाज़ में पूछने लगे। आपको ऐसा लगता है मैं किसी से झगड़ा कर सकता हूँ? Kazim Khan ने दाईं आईब्रो उचकाकर इनसे जैसे अपनी बात की तस्दीक चाही। मुझे तुम लोगों पर अब ज़रा भरोसा नहीं, तुम लोग अब कुछ भी कर सकते हो। इनके कहने पर Kazim Khan ने साइड स्माइल की, जिससे इसकी दाढ़ी के नीचे छुपे डिम्पल वाज़ेह हुए, जिसे देख अमीरा के दिल में गुदगुदी हुई। हाय ये ज़ालिम डिम्पल, अगर वो अकेला यहाँ होता तो वो आगे बढ़ती इन्हें चूम लेती। काजिम, सच बताओ क्या हुआ है? मेरा दिल कुछ उल्टा सीधा सोचकर बैठा जा रहा है। परवीन बेगम फिक्रमंदी से बोली। वो दादो, ये कल रात मुंह के बल नीचे फर्श पर गिर गए थे। काजिम के कुछ भी बोलने से पहले अमीरा बोल पड़ी कि काजिम ने इसे गोरा घूरा और खामोश रहा। फर्श पर गिर गया, लेकिन कैसे? परवीन बेगम ने हैरानगी से पूछा। ये तो अब इनसे ही पूछ लें, अमीरा अपनी हंसी दबाती बोली। दादो यार जाने भी दे, अब इस बात को जो होना था हो गया। काजिम अब सवालिया नज़रों से दोनों को अपनी जानिब देखता देख बोला और अपना नाश्ता करने लगा, जबकि वो दोनों भी बात को ख़त्म करते अपना अपना नाश्ता करने लगे।
दादो, क्या मैं शाह से मिलने चली जाऊँ? कल मेरी इससे मुलाकात नहीं हो पाई। अमीरा जूस पीती बोली कि Kazim Khan का नाश्ता करता हाथ रुका था और इसने और इसने सबसे अपनी आंखें बंद की थी कि जैसे अब यही सुनना बाकी रह गया था। कल से ये लड़की इसकी ज़िंदगी में शामिल हुई थी और इसे एक मिनट का सुकून नहीं लेने दिया था। नहीं, तुम कहीं कहीं नहीं जाओगी। इससे पहले सिकंदर या परवीन बेगम में से कोई कुछ कहता, काजिम स्पाट लहजे में गोया हुआ। क्यों नहीं जाओगी? इतने सालों बाद शाह पाकिस्तान आया है, मैं क्यों नहीं जाऊँ उनसे मिलने? अमीरा को इसकी बात से झटका लगा। मैंने कह दिया ना कि तुम नहीं जाओगी तो इसका मतलब नहीं जाओगी। ये फजूल की बहस मुझे पसंद नहीं। इसने सुर्ख अंगारा बनी आंखों से इसे घूरा। दादो, आपको पता है ना शाह मेरा कितना अच्छा दोस्त है और मेरा एक इकलौता भाई भी। आप बताएं मुझे, क्या मुझे इससे मिलना नहीं जाना चाहिए, मिलने नहीं जाना चाहिए? अमीरा इस बार काजिम को इग्नोर करती परवीन बेगम की जानिब रुख मोड़ती मासूम सा मुंह बनाकर बोली। जाने दो बच्ची को, वैसे भी आज शाम शाजर हबीबा बेटी को लेकर अपने घर शिफ्ट हो रहा है। सिकंदर साहब ने इनके बीच मुदाखलत करते कहा। हाँ मेरी बच्ची, तुम चली जाना और अपने घर जाने पर तुम्हें किसी की परमिशन की ज़रूरत नहीं है। परवीन बेगम काजिम के गुस्से से सुलह हुए चेहरे को इग्नोर करती अमीरा से मोहब्बत से गोया हुई तो अमीरा मुस्कुरा गई। वो मेरी बीवी है, इसे हर काम करने से पहले मेरी इजाज़त दरकार है और ये मेरा हुक्म है कि वो कहीं नहीं जाएगी। चम्मच प्लेट में पटकता वो अपनी जगह से खड़ा हुआ था और बिना किसी की सुने वो टेबल से अपना मोबाइल उठाते बाहर निकल गया था। तीनों ने एक साथ इसकी पुश्त को देखा था। अमीरा का तो मुंह ही लटक गया था।
आया बड़ा हुक्म देने वाला। मैं अभी इस घर में ज़िंदा हूँ, तुम जाओगी और ये मेरा हुक्म है। सिकंदर साहब गुस्से से दरवाजे को घूरते अमीरा से बोले तो अमीरा का उतरा चेहरा एकदम खिल गया। कैसी लगी एपिसोड? जिसको जो भी एपिसोड में डायलॉग अच्छा लगा है कमेंट में लाजमी बताएँ। और डार्क टारगेट कंप्लीट होने पर ही नेक्स्ट एपिसोड आएगी। और एपिसोड को शॉर्ट ना कहा करें, वरना किसी दिन वाकई में शॉर्ट एपिसोड दे दूँगी। और एपिसोड को शेयर करें, कमेंट करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन के बटन को लाजमी प्रेस कर लें।